नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी येटूब चैनल में दोस्तों आगे आपके जीवन काल में स्वयम सनिदेव यह चमत कार करने जिहां दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मजाग समझने की गलती ना करें और दोस्तों सुरू से लेकर अन तक जरूर देखे क्योंकि दोस्तों आज की इस जीवन काल में बहुती ऐसे लोग हैं जो की भक्ती भाव पर यकिन रखते हैं जिहां दोस्तों लेकिन इसी के साथ ही आपको बता दे की जितने भी लोग बचे हैं जो लोग भक्ती पर यकिन रखते हैं तो दोस्तों इस वर भी उनकी मनुकामन भावनाव को आवस ही पूरी करते हैं क्योंकि दोस्तों आपको बता दे कि आज की इस दोर में चीनों भी अच्छे कर्म किये हैं उनको इसी जन में अच्छे फल प्राप्त होते हैं लेकिन दोस्तों हम आपको बता दे कि जो भी ऐसे विक्ति हैं जो कि इस वर पर यकिन रखते उनके उपर अपनी शारी जम्यदारियां सौप देते हैं तो दोस्तों इस वर भी उनको भावनाव को समझते हुए अच्छे कर्मों का फल उन्हें अच्छे ही देते हैं जहां दोस्तों यू कहें तो दोस्तों अच्छे कर्म किये हैं तो उन्हें दोगुनों फलों की प्राप जाएंगे और जो आपसे जलने वाले हैं आपकी काम्यावी को देखकर जादा जलते थे तो दोस्तों उनसे आपको सावधान रहना होगा क्योंकि दोस्तों ये आपसे और भी इस्या करने लगेंगे तो दोस्तों अब आपके जीवन काल में जो शफलता हैं जो काम्यावी और शुप शमाचार आपको मिलने वाले हैं या देखकर उनकी आखें खुली की खुली रह जाएंगे तो दोस्तों आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुती जादा और बहुती इंपोर्टेंट रहने वाले हैं हर एक बात को सुनना आप सभी के जीवन के लिए और आने वा आपको कार करने से लाप की प्राप्ति होगी और भगवान सनिदेप के आशिरवात से आपके घर के माहौल में पारेवारिक जीवन में परतेक चेतर में क्या-क्या सुधार होंगे तो दोस्तों आप सभी को बाताना चाहेंगे कि यह बात से आप बिल्कुली आप पर इचित होंगे कि कभी इस धर्ती पर क्या पूरे बर्मान में भी बुराई की जीत नहीं होती और सच्चाई कभी हारती नहीं जिहां दोस्तों और दोस्तों आप यह भी जानते हैं कि दोस्तों जो बुराई आपके जीवन काल में चल रही है जो भी परेशानी आपको मिल रही है या ज्यादा दिन तक टिकने नहीं वाली जिहां दोस्तों यह भी खत्म हो जाएगी बरस्ते इनका सही समय कब आएगा और बात से आप बिल्कुली अपरिजित हैं जिहां दोस्तों हम आप सभी को बताना चाहेंगे कि अब आपका वक्त समय के साथ बदलने वाले हैं जीवन काल मे समय के साथ आपको परिवर्तन नजर आने वाले हैं जीवनित के परिवन काल में कई खुष खबरियां भी मिलने वाले हैं और दोस्तों कुछ एसे बड़ी-ड़ी कामयावी भी होंगें जोकि दोस्तों आपके पूरे जीवन को ही बदल देंगें तो harvest बात करते हैं पूरे व और इनके लिए कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जय सनिदेव लिग दें ताकि सनिदेव का अशिर्वात आप सभी को प्राप्थ होता रहेगा और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथे बेल आइकन को प्रेस करके और पर श्लेट कर लें तो आज दोस्तों बात करते हैं शुरुवात करते हैं स्रीक्रिशन जी के अच्छे ग्यान से एक अच्छे विचार से जो कि दोस्तों आपको इंदुनों में एक इक्छा सक्ती जागरित होगी पर समझ नहीं पा रहा था कि आखिर सेठानी से बोला कि रोटी हाथ में लेकर खड़ी हो और बाहर में मांग रहा है और उसे करेयों को रुको आ रहे हो तो उसे रोटी क्यों नहीं दे रही हो तब सेठानी बोली कि हां रोटी दूंगी पर क्या है न कि मुझे उसका भजन बहुत प्यारा लग रहा है अगर उसको रोटी दूंगी तो वो आगे चला जाएगा मुझे उसका भजन और सुनना है जहां दोस्तों यदि प्रातना के बाद भी भगवान आपकी नहीं सुन रही है तो दोस्तों समझ जाएए कि उस सेठानी की तरफ परवो को आपकी प्रातना प्यारी लग रही है इसलिए इंतिजार करो प्रातना करते रहो भगवान आपके करमों को एक दिन एक दिन आवसी ब तो आई दोस्तों इसे के साथ बात करते हैं कि आने वाले साथ दिनों तक जो सनीदेव की आपकी गिरहों की अच्छी इस्तिती है आपकी कुंडिले में आपको कौन सी बड़ी-बड़ी खुश खबरियां देंगे, कौन-कौन से छेतरों में आपको लाब मिलने वाले हैं, आज आपके घर में कोई वेक्ती दोरा या कोई सुप समाचार दोरा एक एसी खुश खबरियां आएंगे, सनीदेव के किरपा से एक एसी सुप संदेश आएंगे, जिससे दोस्तों आपके पूरे घर में खुशियों भरा बताना रहेगा, दोस्तों यहां तक की देखा आपका सिधान्त वादित दिरिश्टिकोन आपके लिए सम्मान जनक इसे तियां उत्पन करेगा, दोस्तों आपके करमों का वड़ा फल मिलने वाला है, सनीदेव की किरपा से पिछले कुछ समय से चल ही समस्या का समाधान भी मिलेगा, तद आपने व्यक्तिकत कार्यों के प दाबराने की वज़ाए उनका समाधान धोनने का प्रयाज करें, तनाब में आकर किसी के साथ भी बाद बाद में ना उल्ज हैं, क्योंकि इसकी वज़े से आपके कई बंते कार में रुकावटें आ सकती है, तो इन दुनों में आपका ग्रह गोचर अनुकुल है, कारी छेतर में उचित विवस्ता रहेगी, तो इन दुनों में आपको सनिदेव की किरपा से नहीं ने जनकारिया हासिल करना तो अन्य अपनी दिन चारे में शामिल करना, आपके वहबार में आसर जनक सकारत्मक परिवर्तन लाएगी, सांती पूर्न तरीके से अपने कारे को अमजाम द दोस्तों आपको सनिदेव ने एक एसा वर्दान देने वाले हैं, एक एसा चमतकार करने वाले हैं, जिससे कि दोस्तों आपको इन दिनों में किसी नी किसी तरह से आपको कोई सुप सन्देश देने वाले हैं, कोई खुछ खबरियां देने वाले हैं, दोस्तों वेबसाय में भवित समिद्री बनाएगी योजनाओं को का रूप देने का अनुकुल समय है, ये योजनाओं आपके बहत तरह की धायक रहेगी, घर में सुकुन भरा मा हो रहेगा, बच्चों को भी पूरी तरह के अनुसासित और आग्याकारी रहेंगे, वेस्तम दिन चारिया में से कुछ समय अपने परिवारित थव्यक्तिगत जीवन के लिए निकालना समंदर में मदूरता लाएगा, युवां को दोस्ती प्रेम समंदर में तबदिल होगी दोस्तों इन दोनों में वर्तमान मोसम की वज़े से खासी जुखाम बुखार जेसी सिकायते रहेगी, इलाज के साथ साथ आईरुवेदिक चीजों का भी शेवन अवश्य करें परिवार में सांतिपुर्ण महोर रहेगा, घर में किसी बच्चे की रूप नए महमान के आने की सुप सूचना भी मिल सकती है बदलते मोसम के नकारतमों परवाव से बचने के लिए देशी वा आईरुवेदिक चीजों का उपयूग अवश्य करें शुप बात करता आपके उपय के बारे में दोस्तों यह उपय एक बार कर लें, आपको आकिन के साथ कह सकता हूँ कि आपके सभी जीवन के सारी कस्ट दूर हो जाएंगे दोस्तों सनिवार के दिन एक रोटी में सरसों का तेल लगा कर काले या फिर किसी अन रंग के कुट्टे को खिला दें इसा करने से वेक्ति के कुंडिली में लगा सनिदोस्त काफी हद तक कम हो जाता है सनिवार के दिन सनिदेव के विधीवत पुजा करने के साथ साथ इन मंत्रों का जाप अवश्य करें दोस्तों यह मंत्र है ओम प्राम प्रिम प्राम सन सनेचराय नमा और ओम सन सनेचराय नमा दोस्तों इन मंत्रों को शिवार्शना निर्वात रोकर करें आपके जो भी गरा हैं दोस्तों तुरंद खत्म हो जाएंगे दोस्तों महीं बात करते हैं आपका भागे साली रंग और भागे साली अंग क्या है दोस्तों आपका भागे साली रंग हारा है और भागे साली अंग पांच है दोस्तों सनिदेव का आशिरवात आप सभी को प्राप्त हो सच्चे दिलशे कमेंड बॉक्स में जै सनिदेव जड़ु लुखें जिससे सनिदेव का आशिरवाद आपके पूरे परिवार पर बल सके धन्यवाद